हेलो गाईज, वेलकम बैक टू मिस्टर टेक्निकल और ये है सैमसंग गेलक्सी M20 और ये है रियल्मी U1 आज हम करने वाले हैं दोनों डिवाइस की बीच में स्पीड टेस्ट कमपरिजन और देखेंगे कौन सा डिवाइस यहाँ पे बेहतर परफार्म करता है बहुत सारे अप्लिकेशन्स ओपन करेंगे और हम देखेंगे कि कौन सा डिवाइस में अप्लिकेशन्स पहले ओपन होती है और मैं आपको बता दू कि यहाँ आपको मिल जाता है Exynos 7904 और यहाँ पे दिया हुआ है Mediatek का P70 तो यहाँ पे एक कंपरिजन भी होने वाला है Exynos 7904 वर्सेज Mediatek P70 तो बहुत ही बड़िया वीडियो रहने वाला है यह जरूर देखेंगा पूरा वीडियो आपको एक आईडिया लग जाएगा कि दोनों स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस आपको किस लेवल की मिलती है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और गाइस यहाँ पे PUBG भी रन करने वाले हैं और देखेंगे कौन सा डिवाइस पहले ओपन करता है PUBG को और दोस्तों अगर आप ऐसी वीडियो और देखना चाहते हैं तो यहाँ पे कोई भी एप्लिकेशन बैग्राउंड में रन नहीं हो रही ही किसी भी स्मार्टफोन में एकदम इंप्टी है क्लीन है रैम और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जो वाइफाई नेटवर्क है वो भी सेम सेलेट किया हुआ है मैंने तो ऐसा नहीं कि किसी फोन में इंटरनेट फास चलेगा है किसी में स्रोच चलेगा सेम वाइफाई नेटों के साथ में गरेक्टेड है तो यह तो यहाँ पे 1,2,3 यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले प्रोसेस किया है रियल में यूवन ने थोड़ा सा यहाँ पे फास्ट है अगर हम बात करें आप एक्टूल परफॉर्मेंस की तो परफॉर्मेंस में आपको बहुत जादा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा जैसे हम बात करें इसका यहाँ परफॉर्मेंस के बहुत जादा है और इसके लाब यहाँ परफॉर्मेंस है वह 27,165 और यहाँ पर जो स्कोर आया है वह 21,325 तो यहाँ बहुत बढ़ा डिफरेंस है अगर हम बात करें CPU की और GPU की इसके लाब दोस्तों यहाँ पर टेस्ट कर लेते हैं कुछ और हमारे पास जो कि है इंडिया का बहुत ही पॉप्लर गेम और यहाँ पर क्लिक करेंगे एकदम साथ में और देखते हैं कौन सा फोन बेहतर परफॉर्म करता है तो यहाँ पर रियल में यूवन में प्रॉसेसिंग जो है वो स्टार्ट हो चुकी है ओके तो काफी लेट है सैमसंग है यहाँ पर अब स्टार्ट हुआ है तो गैस यहाँ पर आप देखते हैं रियल में यूवन में गेम लोड हो चुका है पर यहाँ पर आपने देखा रियल में यूवन में गेम पहले लोड हुआ हैुसके बात लोड हुआ है सैमसंग गेलेकसी एम 20 में और इसको करता है मिनिमाइज और उसके बाद ओपन करते हैं कुछ और इachment को यहां पर ओपन करते हैं me अब ये सफर्स क्लिक करेंगे इस पर 1, 2, 3 तो गैस यहां पर काफी टाइम लग रहा है और यहां पर रियल में यूवन ने प्रोसेस कर दिया है यहां पर गेम जो है चलने भी लगा है लेकिन सैमसंग के गेलेक्सी M20 में अभी गेम लोड नहीं हुआ है तो यहां पर अगर आप कंपेर करेंगे तो काफी स्लो है यहां पर इवन अभी स्टार्ट नहीं हुआ है और यहां पर भी स्टार्ट भी नहीं हुआ है तो आप देख सकते हैं कि यहां पर गीम अब जाके ऊपन हुआ है तो काफी लेट है और प्रोजेसर की अगर हम बात करें तो पावार आपको रियल में यूवन में बहुत ही अच्छी मिल जाती है यहां पर मिनमाइज करेंगे और चेक करते हैं कोई और अप्लिकेशन को तो यहां पर रण करते हैं ट है तो गाइज यहां पर आलमोस्स ताइम पर उपन हुआ है बहुत आपको डिफरेंस देखने को नहीं मिलता हलका सा फास्ता है यहां पर रियल में यूवन तो अब बात करते हैं कुछ और अप्रिकेशन की यहां पर ओपन करते हैं यूट्यूब को ओके तो वेर इस यूट यूट्यूब तो यहां पर आप क्लिक करेंगे 123 ओके तो यहां पर ओपन हो चुका है यूट्यूब और आप देख सकते हैं कुछ वीडियो और यहां पर आपको रियल में यूवन थोड़ा सा फास्त दिखेगा अगर हम बात करें कुछ और एक अप्लिकेशन की तो यहां प साथ में बटन को प्रेस करेंगे गो ऊके 123 ओक यहां पर पहले ओपन हुआ है रियल में यूवन में और आप देख सकते हैं यहां पर प्रफॉर्मेंस की तो पर्फॉर्मेंस यहां पर चिप्सेट की काफी फास्ट है और अगर हम बात करें कुछ और चीजों की तो डिजाइ यहाँ पे मुझे Realme U1 का ज्यादा पसंद आया है यहाँ पे आप देख सकते हैं और दोनों फोन यहाँ पे देखने में काफी साही है लेकिन अगर आप तोड़ा सा अच्छा लूप चाहते हैं तो आपको Realme U1 की तरफ जाना पड़ेगा तो यहाँ पे एक जो नया डिजाइन है इनका गोल्ड कलर यह भी देखने में काफी कूल लगता है तो बताएगे का आपको यह कंपरिजन कैसा लगा और यहाँ पे मेरे ओपिनियन में Realme U1 ने बढ़िया परफॉर्म किया है और यह एक नया कलर आया है Realme U1 का और अगर आपको यह एच्छा लगता है तो जरूर से ले सकते हैं मुझे तो बड़ा पसंदा आ रहा है Realme U1 का यह गोल्ड कलर काफी शाइनिंग है और देखने में तोड़ा अलग है तो जरूर से आप देख सकते हैं आपको यह वीडियो पसंदा आया होगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और ऐसी वीडियो आगे देखने के लिए ऐसे कंपरेजन देखने के लिए सब्सक्राइब करके बिल आकन को जरूर कलिक करें ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही फिर मिलेंगे आप से ऐसी ही किसी इंटरस्टिंग वीडियो में